आज हमारी रसोई में बन रहा है मटर के भरवा पराठे। सर्दियों की बड़ी ही स्पेशल रेसिपी है और इस मटर के पराठों की जो स्टफिंग है बड़ी मज़ेदार चटपटी बनेगी। साथ ही में मैं आपको सीक्रेट टिप्स बताऊंगी कि आपके भरवा पराठे फूले फूले कैसे बनेंगे। और इसके साथ हम बना रहे टमाटर की मज़ेदार चटपटी चटनी, बिल्कुल देसी स्टाइल। तो video बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, video को पूरा आखिरी तक देखिएगा। video पसंद आए तो LIKE, SHARE और मेरे चैनल को Subscribe करिएगा। तो एक तरफ हमने पैन में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल जब तक गर्म हो रहा है मीडियम फ्लेम पे, तब तक हम इधर देसी लाल लाल टमाटर लिए हैं। सर्दियों के मौसम में देसी टमाटर खूब अच्छे मिल जाते हैं। तो इन टमाटरों को हम गैस पे भूनेंगे। तो भूनने से पहले हम सरसों का तेल लगा के इसको कोट कर दे रहे हैं, जिससे कि इसका छिलका उतारना आसान हो जाएगा। जब तक टमाटर भून रहे हैं, दूसरी तरफ तेल गर्म हो चुका है। इसमें हम आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच हींग का तड़का दे देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 से 15 सेकंड बस ज़ीरो को चटकने देंगे, क्योंकि तेल अच्छा गर्म है तो ज़्यादा हमें ज़ीरो को नहीं पकाना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा इंच अदरक का टुकड़ा और आठ से दस कलियाँ लहसुन की और दो से तीन हरी मिर्चें हमने इसमें काट के रफली डाल दिया है। अदरक, हरी मिर्चा, लहसुन को अल्टा पल्टी करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे हम एक मिनट के लिए भूनेंगे। तो एक तरफ हमारा स्टफिंग तैयार हो रही, दूसरी तरफ टमाटर भी भुन रहे हैं। तो टमाटरों को भी ज़रा देख ले, इनको अल्टा पल्टी कर दे, जिससे कि हर तरफ से ये बराबर से भुन जाए। टमाटरों को फ्लिप कर दिया है। अब हम डालते हैं मसाला। हल्दी पाउडर डाला है आधा चम्मच से थोड़ा कम। हल्दी पाउडर का थोड़ा सा तेल में मिक्स कर दीजिए, जिससे उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे दो से ढाई कप हरी मटर। सर्दियों के मौसम में हरी मटर बहुत ज़्यादा मार्केट में आती है, सस्ती भी होती है और साथ में इसमें बहुत प्रोटीन होता है, तो जितना खाइए उतना कम है, खूब दबा के खाइए। हमने मटर डाल दी है, अल्टा पल्टी कर दिया है। अब हम मसाले डालेंगे। तो मिर्च, लाल मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए। मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है। खटाई पाउडर डालेंगे एक चम्मच के करीब, क्योंकि खटाई पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार, जैसा आप नमक खाते हैं। बेसिक मसाले हैं, बस इन्हीं मसालों से हम स्टफिंग बनाएंगे। तो इन सारे मसालों को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे अल्टा पल्टी करते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्सिंग अच्छे से हो गई है। हमें यहाँ पे क्या करना है, मटर को हल्का सा पकाना है, जिससे कि उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अगर आप हल्का सा इसको पकाएंगे नहीं तो मटर कच्ची कच्ची लगेगी, खाने में मज़ा नहीं आएगा पराठे। तो गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और इसको ढक के हम सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट पकाएंगे। पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। तो चलिए अब हम फिर से इधर टमाटर जी को देख लें। टमाटर जी भुन रहे हैं धीरे धीरे, लेकिन इनको हमें बहुत अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर वाला चटनी बनानी, तो अच्छे से भूनेंगे। पाँच मिनट हो चुका है। पाँच मिनट में मटर हमारी अच्छे से गल गई है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, मटर गल गई है। अब इसको ठंडा करने के लिए हम रखेंगे। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसमें डाल दीजिए खूब सारे धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता मैंने आधा कटोरी के करीब धो के बारीक बारीक काट के डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसको मिक्सी में पीसेंगे। तो अभी हम मटर को रखते हैं साइड में।
टमाटर को देख लेते हैं, इधर टमाटर बिल्कुल बढ़िया से काले काले हो गए। इनको लाल टमाटरों को मैंने कैसा काला कर दिया आप देख सकते हैं, लेकिन इसी तरह से इसकी चटनी बहुत अच्छी बनती है। टमाटर खूब अच्छे से भुन गए हैं। तो टमाटर भुन के रेडी हो चुके हैं, इनको रखते हैं साइड में। बाद में इसका छिलका उतार के हम बढ़िया सी चटनी बनाएंगे देसी स्टाइल वाली। तब तक हम लगा लेते हैं आटा। तो यहाँ पे हमने गेहूं का दो कप आटा लिया, जिसमें कि थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल के हम इसका सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। कोई भी भरवा पराठे बनाते हैं उसके लिए कभी भी हम डो सख्त नहीं लगाते हैं, टाइट नहीं लगाते, इस बात का बस आप ध्यान रखिए। आटे को खूब अच्छे से मल के, मसल के गूँथ लीजिए और थोड़ा सॉफ्ट आटे का डो लगाइए। अच्छे से आपको गूँथना है जिससे कि आपके पराठे जब आप भरें तो वो फटे नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सेमी सॉफ्ट डो लगा लिया है और डो हमारा लग के तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसको थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रख देते हैं, जिससे कि आटा हमारा सेट हो जाएगा तो भरवा पराठे अच्छे बनेंगे। आटे को हम रखते हैं साइड में। तो अभी हमारी मटर भी ठंडी हो गई है, जिसको कि हमने भूना था, इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। ये इतनी ठंडी हो गई है कि हम इसे पीस सकते हैं। बिना पानी डाले ढक्कन लगा के हमें इसे पीस लेना है खूब अच्छे से। जार का ढक्कन लगा के इसको हम बढ़िया से पीस लेते हैं। तो लीजिए हमारी यहाँ पे मटर के पराठे की जो स्टफिंग है चटपटी मज़ेदार वो तैयार हो गई है। तो फ़िलहाल हमारी काफ़ी तैयारियाँ हो चुकी है, डो लग चुका है, स्टफिंग तैयार हो चुकी है। तो चलिए चटनी को भी बना ही लेते हैं। टमाटर हमने खूब अच्छे से भून लिया था, तो इसके ऊपर हमने जो तेल लगाया था उससे इसका ऊपर का छिलका हटाना बहुत आसान है। फटाफट हम सारे टमाटरों के जो छिलके हैं उसको हटा देंगे। टमाटर बहुत अच्छे से भून चुके हैं। अब हम क्या करते हैं, आधा इंच के करीब अदरक लेते हैं और साथ ही में हम लेते हैं हरी मिर्चा खूब सारी और लहसुन लेते हैं 10 से 12 कलियां, क्योंकि इस वाली चटनी में ना लहसुन अदरक हरी मिर्चा जितना डालेंगे ना उतना बढ़िया बनेगा। इन सारी चीज़ों को अच्छे से क्रश कर लीजिए, काटना काट के मत डालिएगा, इस तरह से कूट के डालिएगा तो आपकी चटनी बहुत अच्छी बनेगी। खूब अच्छे से हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्ची का कुचुम्बड़ निकाल दिया है, <laughs> अच्छे से इसको कूच दिया है। तो अब हम चलिए चटनी बनाते हैं। एक बोल में टमाटर ले लेंगे, उसकी ऊपर की जो गांठ थी उसको मैंने देखिए काट दिया है, क्योंकि उसको क्रश करने में थोड़ी दिक्कत आती है, तो ऊपर से हमने काट दिया है। अब हम इसमें लहसुन अदरक हरी मिर्चा जो क्रश किया था वो डाल देंगे। साथ ही में खूब सारा हरी धनिया के पत्ते डाल दीजिए बारीक बारीक काट के। तो धनिया को खूब अच्छे से धो लीजिएगा। सेंधा नमक मैं यूज़ कर रही हूँ चटनी बनाने में, बस नमक डाल दिया और इसको हल्का सा आप इस तरह से दबा दीजिए या हाथों से मैश कर दीजिए, या आपके पास भरता बनाने वाला जो मैशर है उससे मैश कर दीजिए, आपकी चटनी बनके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी टमाटर धनिया की देसी स्टाइल वाली चटनी बन गई है। इसमें अगर आप एक चम्मच कच्चे सरसों का तेल डाल देंगे ना, यानी कि सरसों के तेल को बिना पकाए ऐसे ही डाल दीजिए एक चम्मच छोटी, तो आपकी चटनी बहुत तेज़ बनेगी। तो चटनी हमारी बनके तैयार है। तो पराठा बनाने में देरी किस बात की है, पराठे भी बना लेते हैं। फटाफट एक पेड़े को काट लेंगे, उसको चिकना कर लेंगे और आटे में डस्ट कर देंगे अच्छे से। आटे में अच्छे से डस्ट करिएगा क्योंकि हमें मटर की स्टफिंग करनी है। तो मटर की स्टफिंग थोड़ी सी गीली होती है, इसलिए थोड़ा आटे में अच्छे से डस्ट करिएगा। उसके बाद इस तरह से गोल गोल नचाती हुई कटोरी बना लीजिएगा। कटोरी बनाने से क्या होता है, स्टफिंग बराबर से चारों तरफ फैलती है। बीच में हम एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग भर देंगे खूब अच्छे से। ये देखिए हमने स्टफिंग को भर दिया है। हाथों में हल्का सा आटे को इस तरह से लगा के इसके बीच में ऐसे डैप कर देंगे, जिससे कि जो हमारी जो ये पेड़ा है ना, ये फटेगा नहीं। चारों एजेस को, सब तरह के एजेस को मिला के इसको जोड़ देंगे, हल्के हाथों से दबा देंगे, आटे में डस्ट करेंगे इस तरह से खूब अच्छे से। और फिर पहले हम इस पेड़े को हाथ से इस तरह से दबाएंगे। इससे क्या होगा, सारी स्टफिंग पूरे में अच्छे से फैल जाएगी। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, हमें बहुत प्रेशर लगा के बेलना नहीं है। हल्के हल्के हाथों से ऊपर नीचे इस तरह से करके बेल लेना है। बीच में प्रेशर मत लगाइएगा, साइड में बेलिएगा। हमारा पराठा बन गया है। तवा मीडियम आंच पे गरम है। अब हम इसको क्या करेंगे, पहले हम दोनों तरफ से सुनहरा होने तक अच्छा सा सेक लेंगे। जब इस तरह के ब्राउन ब्राउन चिकत्ते पड़ जाते हैं दोनों साइड से बराबर से, उसके बाद हम घी या ऑयल या मक्खन लगा के पराठों को सेकते हैं। बस इस बात का आप ध्यान रखिएगा तो आपके पराठे बिल्कुल गुब्बारे की तरह भरवा पराठे फूलेंगे। तो ये देखिए मैंने जैसे ही घी लगाया तो ये देखिए गुब्बारे की तरह फूल गया। तो तुरंत पराठे को डाल के तुरंत कच्चे में कभी मत सेकिए, अंदर से जब पराठा पक जाता है ना तब वो गुब्बारे की तरह फूल जाता है। मेरा पराठा फूल गया ना तो मैं ओवर एक्साइटेड हो गई और कैमरे को मैंने हाथ में ले लिया, तो video बनाने में मुझे दिक्कत हो गई कि मैं आपको फूला फूला पराठा दिखाना चाहती थी। तो लीजिए भाई, हमारे मटर के भरवा पराठे तवे पे बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूल के तैयार है। टमाटर की मज़ेदार ज़ोरदार चटनी भी बन गई है। अगर आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जल्दी से प्रेस कर लीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, लेकिन मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म मटर के भरवा पराठे और टमाटर की देसी स्टाइल चटनी से आप ज़रूर नाश्ता करिए, आपको मज़ा आ जाएगा। video पसंद आए तो लाइक SHARE और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम फिर मिलेंगे इसी तरह की मज़ेदार चटपटी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग घर का बना हुआ खाना खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा video देखते रहिए। Bye bye and take care.